हेलो एवरीवन, इस वीडियो में princess cut blouse front panel की कटिंग करूंगी। तो उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बेल बटन को भी ज़रूर दबाएं ताकि मेरे हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। नीचे से सीधी लाइन ड्रॉ करके इस तरह से कपड़े को सीधा करेंगे। कपड़े को मैंने टू फोल्ड में रखा रखा है और कटिंग हम लाइनिंग पर कर रहे हैं। तो यहाँ से हमें लेंथ लेनी है। लेंथ में वन इंच प्लस करके लेना है। लेंथ है फिफ्टीन इंच, तो इस तरह से मैंने सिक्सटीन इंच पे मार्किंग करी है। यहाँ पर हमें शोल्डर लेना है, तो शोल्डर है फोर्टीन इंच, उस तो यहाँ पर फुल शोल्डर लेना है। शोल्डर का हाफ करेंगे सेवन इंच और हाफ इंच एक्स्ट्रा मार्जिन का, और यही निशान हमें नीचे भी लगाना है seven point five inch. Arm hole लेंगे यहाँ पर सिक्स पॉइंट फाइव इंच और सीधी लाइन ड्रॉ करेंगे। यहाँ पर हमें चेस्ट का फोर्थ पार्ट लेना है और one point five inch extra margin का। चेस्ट है यहाँ पे 38, उसका फोर्थ पार्ट मैंने लिया है 9.5 इंच और 1.5 इंच एक्स्ट्रा मार्जिन का लिया। वेस्ट का फोर्थ लेना है, वेस्ट है 32, उसका फोर्थ पार्ट लेंगे 8 inch, 1 inch back part पे जो प्लेट डालते हैं उसके लिए, और 1.5 इंच एक्स्ट्रा मार्जिन का। और वेस्ट लाइन को हमें अब चेस्ट लाइन से मिलाना है। तो ये फ्रंट पैनल है, तो हमें यहाँ पर एक्स्ट्रा लेना है प्रिंसेस कट पार्ट के लिए 2 इंच लिया वेस्ट की साइड से और आर्म होल की साइड से हमने लिया है 1 इंच और दोनों मार्किंग को मिलाना है। यहाँ से हमें प्रिंसेस कट पार्ट के लिए मार्किंग करनी है 3.5 इंच पे। ऊपर से टक्स पॉइंट नापेंगे और मार्किंग करेंगे 10.5 इंच पे। और यहाँ से हमें लेना है 3.75 इंच और दोनों मार्किंग को स्ट्रेट मिलाना है। ऊपर से हमें शोल्डर पे लेना है 0.25 इंच का स्लोप और हाफ इंच शोल्डर को डाउन करेंगे और डाउन वाले मार्क से हमें 1 इंच पे मार्किंग करके फ्रंट आर्म होल के लिए शेप देना है। तो अब हमें शोल्डर की साइड से नापना है 1.5 इंच पे और इस मार्किंग को हमें टक से मिलाना है। और यहाँ से हमें टक्स की विड्थ लेनी है 1.75 इंच और लेंथ लेंगे 2 इंच। इसे भी टक से मिलाएंगे।
तो नेक की कटिंग हम अभी नहीं कर रहे हैं, कैनवास पेपर पर नेक की कटिंग करेंगे। तो अब हमें जहाँ पे मार्किंग करी है उस वहीं पे हमें कटिंग कर लेनी है। सेंटर वाले पार्ट को भी कट कर लेंगे। और अब हमें मेन फैब्रिक पर इसकी कटिंग करनी है। तो फैब्रिक को मैंने टू फोल्ड में रखा है, यहाँ पर भी मैंने फोल्ड साइड को अपनी ही तरफ रखी है और लाइनिंग के अकॉर्डिंग हमें कटिंग कर लेनी है। तो कटिंग हो गई है, अब हम स्टिचिंग करेंगे। तो सबसे पहले हम सेंटर वाले पार्ट को सिलेंगे। ये सेंटर का पार्ट है, इसको हम उल्टा रखेंगे, उसके ऊपर लाइनिंग को रखेंगे। यहाँ पर हमें मेन फैब्रिक और लाइनिंग को अटैच करना है। चारों तरफ से सिलाई लगा के कपड़े को फैलाते हुए यहाँ पे सिलाई लगानी है और एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर लेंगे। साइड से जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा है उसे कट कर लेंगे। और अब हमें साइड वाले पार्ट को आमने सामने रख के उसके ऊपर लाइनिंग को रखेंगे और यहाँ पर भी हमें लाइनिंग और मेन फैब्रिक को ही अटैच करना है। तो यहाँ पर मैं बहुत ही आसान तरीके से स्टिचिंग बता रही हूँ, तो आप वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। और सिलाई लगा के हम एक्स्ट्रा कपड़े को कट करेंगे। इसी तरह हम दूसरा पार्ट भी कंप्लीट कर लेंगे। तो अब हमने कैनवास पेपर लिया है, टू फोल्ड में है, ऊपर से नेक विड्थ मैंने ली है 3.5 इंच और लेंथ लेंगे 6 इंच। यहाँ पर लेंथ को इससे ज़्यादा नहीं लेना है, 6 इंच से ज़्यादा नहीं लेना है और आप चाहें तो कम ले सकते हैं, 4 या 5 इंच। और इस तरह से राउंड शेप देना है, हल्का राउंड शेप देना है, ज़्यादा गहरा नहीं करना है नेक को। और 1 इंच बाहर से मार्किंग करते हुए इस तरह से नेक की कटिंग कर लेंगे। तो अब हमें इस नेक के पैच को फैब्रिक पे अटैच करना है। 3.5 इंच में मैंने मार्क किया, टू फोल्ड में फैब्रिक लिया है और जहाँ पे मार्किंग करी है वहीं पे हमें इस नेक को अटैच करना है। पिनअप कर लेंगे पहले। और अब हमें कैनवास के ऊपर सिलाई लगा लेनी है, फैब्रिक और कैनवास को अटैच करना है और साइड से हाफ इंच का मार्जिन छोड़ते हुए एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेंगे। जो हमने एक्स्ट्रा कपड़ा छोड़ा है उसे फोल्ड करते हुए पूरे ही नेक को कवर कर लेंगे सिलाई लगा के।
और अब हमें इस पार्ट की सेंटर मार्किंग करनी है, ऊपर से कट लगा के और नीचे से मार्किंग कर लेंगे। और इसी तरह हमें सेंटर वाले पार्ट की भी सेंटर मार्किंग करनी है, सीधी लाइन ड्रॉ करके। और इसके ऊपर हम नेक वाले पैच को रखेंगे, सेंटर से सेंटर मिला के और इस तरह से पिनअप कर लेंगे। और अब हमें यहाँ कैनवास के बिल्कुल साइड से सिलाई लगानी है और वन फुट का मार्जिन छोड़ते हुए एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेंगे। पूरे ही नेक पे लगाएंगे छोटे छोटे कट। और अब हमें इस पट्टी को रॉन्ग साइड टर्न करना है नेक को और वन फुट के गैप से सिलाई लगा लेंगे। तो सिलाई लगा ली है। तो यहाँ पर मैं फ्रिल बनाऊंगी, टू इंच की पट्टी ली है और ये पट्टी लगभग थ्री मीटर की ली है। तो इस तरह से पूरी पट्टी को पहले जोड़ लेना है और उसके बाद इस तरह से फ्रिल बना लेनी है। यहाँ पर फ्रिल बनाते हुए ध्यान रखना है कि कोई फ्रिल छोटी और बड़ी नहीं होनी चाहिए, सब एक साइज़ की होनी चाहिए पूरी फ्रिल। तो इस तरह से फ्रिल बना लेंगे पूरी ही पट्टी पर। तो इस तरह से मैंने फ्रिल बना ली है साइड के दोनों पार्ट पे लगाने के लिए। तो इस फ्रिल को हम इसी तरह से लगाएंगे जैसे हम पाइपिंग लगाते हैं पार्ट पे, डोरी पाइपिंग जैसे हम लगाते हैं उसी तरह से नीचे से थ्री पॉइंट फाइव इंच पे मार्क करना है और यहीं तक हमें फ्रिल को लगाना है। तो यहाँ पे हमें हाफ इंच का मार्जिन छोड़ना है, मार्जिन से ही लगाना है, हाफ इंच के मार्जिन से। जहाँ तक हमने मार्किंग करी है वहीं तक फ्रिल को लगाना है और एक्स्ट्रा फ्रिल को कट करेंगे। और इसी तरह हमें दूसरे पार्ट पर भी फ्रिल को लगा लेना है। और अब हमें इस पार्ट को सेंटर वाले पार्ट पर अटैच करना है। सेंटर वाले पार्ट को सीधा रखेंगे, साइड वाले पार्ट को उसके ऊपर उल्टा। और जहाँ पर हमने फ्रिल लगाते हुए सिलाई लगाई थी उसी सिलाई के ऊपर सिलाई लगानी है।
देखिए ऐसे। और इसी तरह से हम दूसरे पार्ट को भी अटैच कर लेंगे साइड वाले। अब हमें फ्रिल के ऊपर लेस लगानी है, तो ये लेस हमें सेंटर पार्ट पे नहीं लगाना है, फ्रिल के ऊपर ही लगानी है। और इसी तरह से दूसरी साइड भी हम इस लेस को लगा लेंगे। तो यहाँ पर कमर पट्टी में लगाऊंगी कैनवास पेपर से। तो 10.5 इंच की मैंने ये कैनवास लिया है, टू फोल्ड में है। सेंटर पर मैंने फोल्ड साइड से मार्क किया है 1.5 इंच पे और इस तरह से राउंड शेप दिया है। और वन वन इंच पे मार्किंग कर लेंगे पूरे ही कैनवास पे। और अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे। और इसे हमें अब लाइनिंग वाले कपड़े पर पेस्ट करना है। पहले सिलाई लगा लेंगे हम कैनवास के ऊपर। और अब हमें ऊपर की साइड से कपड़े को फोल्ड करते हुए भी सिलाई लगा लेनी है। सेंटर में राउंड शेप है तो वहाँ पे हम कट लगा लेंगे, तो इससे आसानी से कपड़ा फोल्ड हो जाएगा। और अब हमें इसे पार्ट पर अटैच करना है, तो सेंटर से अटैच करेंगे। 1.5 इंच मार्किंग करके और इस तरह से वहीं से हमें पिनअप कर लेना है। और पूरे ही वेस्ट पे कैनवास के साइड से ही सिलाई लगानी है, कैनवास के ऊपर सिलाई नहीं लगानी है। सिलाई लगा के नीचे से जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा है उसे कट कर लेंगे और सेंटर पर कट लगा लेंगे छोटे-छोटे। इससे आसानी से ये पट्टी रॉन्ग साइड टर्न हो जाएगी। और यहाँ पर हमें 1 फुट के गैप से सिलाई लगानी है। तो इस तरह से पूरे ही वेस्ट पे सिलाई लगा लेंगे। और अब हमें यहाँ पर लेस अटैच करनी है।
तो इस तरह से मैंने फ्रंट पैनल की स्टिचिंग कर ली है। तो अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक और शेयर करें और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। Thank you.